वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते मेरे प्यारे दोस्तों भाईयों बहनों सबको प्यार भरा नमस्कार आदाप सत्स्रियाकाल गुड मॉर्नेंग और सबको आल बेस्ट विशेस अब आज पहले मैं आपको कुछ बातें साउंड के बारे में समझाऊंगा कि ओम का साउंड कहां से शुरू होता है कैसे शुरू होता है इसका क्या साइंटिफिक बेस है उसके बारे में बताऊंगा और फिर उसके बारे में बताऊंगा कि एक क्योंकार, सत्ना, वे जो मूल मंत्र है, इसमें कैसे सभी चक्रा को इनरजाइज कर लेना है, और शुपर कांशियसनेस से अपने अंदर में उसको कैसे प्रविष्ट कराना है, या उसकी एंट्री सभी चक्रों से होती हुई, अपने शरीर में नर्व सिस्टम से होती हुई, पूरे शरीर में फैलाने का क्या तरीका है, मंत्रा कैसे काम करता है, यह मूल मंत्रा है, जो बहुत ही इफेक्टिव है, और इसके कई लोगों के उपर इसको अपनाया जा चुका है और इस मूल मंत्रा से सभी चक्र और नाड़ी केंद्र हमारा जो नेवल केंद्र है वो स्टार्ट हो जाता है सहर स्रिधारा चक्रा स्टार्ट हो जाता है उस सहर सिधारा के उपर जो कॉस्मिक एनर्जी है क्या सुपर कॉंशिसनेस है उससे कैसे ये मंत्रा सारी चीजों को कॉंटेक्ट करते हुए इंसान को सुपर साइलेंस में ले जाता है या परम शान्ती की तरफी ले जाता है और परम शान्ती में ही ओम का जो है उस उपस्थिती हम लोगन को दिखने लगती है समझ में आने लगती है ये जो मंत्रा है वैसा ही है जैसे ओम शान्ती एक योंकार लेकिन सभी चक्रा के लिए एक एक शब्द है और हमें कैसे चांट करना है वो मैं बताऊंगा उसके पहले ये बताऊंगा के इलेक्ट्रॉंस के अंदर में और एटम के अंदर में मॉलीकुल के अंदर में हमारी जो सेल है इंडिविजिल सेल उसमें कैसे शबद बचता है साउ और इस मंत्रा को चांट करने से दोनों जो वाइब्रेशन है दो किसम के एक जो हमारे अंदर में चल रहे हैं और दूसरे जब हम मंत्रा चांट करते हैं दोनों में रिजोनेंस होता है दोनों साउंड वेव में कोई दो साउंड वेव चल लई है तोनों में रिजोनेंस होगा तो रिजोनेंस की भी जो दो स्थितियां रहती है एक जो है जिसमें बहुत साउंड आता है और दूसरी स्थिति रहती है जिसमें एकदम साइलेंस आ जाता है तो हम जो है साइलेंस की तरफी वाला चलना शुरू कर देते हैं और जो है सुपर साइलेंस को प्राप्त कर लेते हैं अब इसके बारे में आप मेरे विचार सुनिये मेरे को पूरी उमीद है कि बहुत ही परमात्मा ने मेरे अंदर में डाउनलोड किये हैं जो मैं आप लोगों से शेर कर रहा हूं ध् से पहली बात एलिमेंटरी केमिस्ट्री के हिसाब से हम एटम के स्ट्रक्चर को भली भाती जानते हैं एटम की न्यूकलियस में प्रोटांस और न्यूट्रांस दो किसम के पार्टिकल्स रहते हैं प्रोटां के उपर इलेक्टिकल पॉजिटिव चार्ज रहता है जो की पारों तरफी इलेक्ट्रॉंस जो है अपने अपने डिफरेंट डिफरेंट आर्बिट में चक्कर लगाते रहते हैं और इलेक्ट्रॉंस के उपर निगेटिव चार्ज रहता है। यदि बहुत हाई स्पीड चलेगी तो उसमें से साउंड निकलना एक नेचुरल बात है। इसमें कोई दोमत नहीं है। जैसे हम घर में सीलिंग फैन को चलाते हैं और यदि इसकी स्पीड को बढ़ा दें तो अपने आप जो है साउंड निकलने लगता है। इसी प्रकार जब प्रत्वी अपने एक्सिस के चारो तरफी घूमती रहती है और सूरज के चारो तरफी भी चक्कर लगाती है तो उसमें से एक साउंड निकलता है जो की बहुत ही पूरे युनिवर्स में ये साउंड जो है वेफ साउंड की वेफ घूमती रहती है। ऐसा प्रत्वी के घू भूमते रहते हैं अपने अपने और अपने एक्सिजिन आप जो है निकलता है जैसे इंद का समजने की कोशिश करिए साउंड के जनरेशन उसपरकार होता है अब हम जो है एटम की बात को समझें एटम जो है electron की movement की वज़े से sound जो है produce होता है वो ये sound की मात्रा बहुत कम रहती है लेकिन ये जो धीरे धीरे जो है और electron जो है matter के अंदर में बहुत सारे electron रहते हैं वो अपने जो है nucleus के about around घूमते रहते हैं और sound को produce करते हैं इसी प्रकार बहुत सारे molecules मिलके एक matter बनाते हैं matter जो है मिलके एक fundamental cell जो है वो बनाता है अर्थाथ cell के अंदर में भी sound जो है चल रहा है बज रहा है हर cell जो हमारा है हमारे अंदर में उसके अंदर में sound अपने आप produce हो रहा है और इस sound को naked या ऐसे साधारन तोर पे सुनना बहुत मुश्किल है लेकिन इसको महसूस करना बहुत आसान है उस sound की वज़े से ही हमारे cell जो है इधर उधर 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 गतिशील होते है इनके वज़े से इन cell में जो electrical charge है ये electrical charge हमारे शरीर से बाहर की तरफी आता रहता है और जो है electrical lines जो है वो हमारे शरीर से बाहर निकलती रहती है और उसको औरा बोलते हैं जो electro bio electromagnetic lines है जो शरीर से इनकी वज़े से निकलता रहता है अब जब हम मंत्रा chant करते हैं तो हमारा फील्ड एक और vibration जो हम create करते हैं अपने vocal system से या मन के अंदर में chant करते हैं तो भी जो है sound generate होता है ये sound और जो पहला sound मैंने बताया ये दोनो sound मिलके एक resonance जो है उसकी स्थितियां पैदा करने में सक्षम हो जाते हैं और जो है धीरे धीरे उनके जो null points रहते हैं कोई भी sound wave है जैसे sinocidal wave 180 degree की difference ये दी वो चल लिये 180 से difference ना भी हो तो भी ये दी चल लही है तो एक point पे maximum amplitude रहता और एक line पे जो है access वाली line पे zero रहता है displacement तो जहां पे zero रहता है वहां समझली एकदम silence है या super silence उसको अपन इस्थिति मान सकते हैं और उस इस्थिति को ही पैदा करना हमारे mantra का main object रहता है और mantra chant करते करते जो है मनुष धीरे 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 जो है शांती की तरफी अग्रसर हो जाता है और उसके अंदर में silence आ जाता है और इसकी नित्ता प्रती प्रैक्टिस करने से super silence की तरफी जो है बढ़ने लगता है मन में फिर एक ही भाव चलता है और उसको बोलते है एक एक उंकार जब उंकार तभी प्रगट होता है जब मन के अंदर में साइलेंस आ जाता है या सुपर साइलेंस दीरे दीरे सुपर साइलेंस की स्थिती भी बनने लगती है पहले आपको साइलेंस अन्भव होगा तो जैसे जैसे आप प्रेक्टिस करते जाएंगे अनभव बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे अनभव में जो है सुपर साइलेंस सुपर साइलेंस जो है समाधी की अवस्था कहलाती है उस तरक उस तक जो है आप पहुँच जाएंगे अब मैं आपको यह मंत्रा के बारे में बताऊंगा जो भी आपता जो रूट चक्रा हमारा वहां जहां रूट चक्रा का ओरिज़न है जब हम मंतरा बोलें तो रूट चक्रा का वो पॉर्शन जो हमारे विजुलाइजेशन में रहे तो उस तेम हमको बोलना है एक ओंग का उसके बाद अगला शब्द है सत नाम तो जब अगला हमारा सेक्रल चक्रा है तो उसके उपर हमको सत नाम का शब्द बोलना है करता पुर्ख सेक्रल चक्रा के उपर हमारा नेवल आता है नेवल के उपपर बोलना है करता पुर्क उसके बाद में सोलर प्रेक्स चक्रा आता है और उसके उपपर हमको बोलना है निर्भाव उसके बाद में हमारा अनाहत चक्रा आता है और अनाहत चक्रा के उपर में हमको निर्वेर ऐसा बोलना है उसके बाद में थ्रोट चक्रा आता है थ्रोट चक्रा के उपर हमें अकाल मूरत ये बोलना है उसके बाद में हमारा जो है पिनल ग्लेंड अर्थाट थर्ड आई चक्रा लेकिन हम चल रहे हैं सारा प्रोग्राम लेके पीछे की तरफी से spinal cord के along जो चक्रा के हमारे points है energy points है उनके हमें imagine करना है एक एक शब्द जो मैंने बताया imagine करते हुए पीछे की तरफी चलना है और अजना चक्रा पे बोलना है अजूनी सैभंग उसके बाद में सहस्रारा आएगा टॉप पे उस पे बोलना है गुर प्रशाद इतना बोलने के बाद में जब शब्द आता है मैं पूरा मंत्रा नीचे description में लिखा हुआ है आप पहले उसको याद कर लेना फिर एक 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 चक चक्रा के उपर उसको practice करके आप बोलते रहना आदा घंटा रोज धीरे धीरे आप देखेंगे कि आप जो है silence की तरफी बढ़ने लगे हैं और शरीर में हर चक्रा जो है energized हो जाता एक मंत्रा से सारे चक्रा जो है energized होने लगते हैं साथ के साथ चक्रा और जो उपर की तरफी है आठमा चक्र जो शरीर के बाहर है ग्राउन चक्रा के ऊपर भी एक पॉइंट है जिसको हम आठमा चक्र भी बोलते हैं जो कॉस्मॉस का है वहाँ से सुपर कांशिसनेस की जो है एंट्री होती है और उसके बाद में हमें गुर परशाद के पास में बोलना है जप और उसके बाद चार पाँच इंच उपर एक पिरेमेड जो ट्रेंगलर है ट्रेंगल जैसे ग्लास के पिरेमेड रहते हैं वैसा हमें इमेजन कर लेना है और जो है उसके एक कोने पे बोलना है आदिससच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच और जो उपर का उसका पॉइंट है बेस के जो तीन पॉइंट थे ट्रेंगल प्रेमेड के उसमें हमने आदिससच जुगाद सच है भी सच और चोथा जो उपर की तरफी है उसमें बोलना है नानक होसी भी सच और जो इसको अपनी कांशियसनेस को मोड के नीचे लाना है जैसे आप उपर वाले कार्णर जो इसका कोना है नीचे की तरफी आएंगे तो फिर आप जो नीचे जो पीछे जहां कुंडलनी है जहां से हमने एक कुंकार बूला था फिर आप वहां पे आ करना है उसका जो कोना है वो आगे की तरफी रखना है वो पीछे की तरफी जो दो कोने है वो पीछे की तरफी आएंगे जहां पिनल ग्लैंड है और रोटेशन जो है वो क्लॉक्वाइस घुमाना है और क्लॉक्वाइस घुमाने के बाद में जब तीसरा हो जाएगा तो चो बाद में भी कोई डाउट हो तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में पढ़ के समझ के करना है। हर एक जो हमारा पीछे की तरफी से जो हैं इमेजन करते हुए एक क्योंका सत्नाम करता पुरक निर्भव निर्वेर अकाल मूरत अजुनी सैभं गुर्परशाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच ये जो है एक सुन्दर्तम और वेल प्रूवड टेक्नीक है जिससे की एटे टाइम हमारे सारे चक्रा जो हैं इनर्जाइजड हो जाते हैं उसके बाद जो उपर का पुर्शन जप है उसमें जो चार लाइने हैं आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच ये लाइने चार हैं ये चारो लाइने एक एक कोने पे अपने को बोलना है जो उपर में पिरेमिड इमेजन किया है और उसका जो शिक्षर है वो टोप पर रखा है वो टोप सुपर कांस्सिसनस से जोड़ेगा हमें और फिर नीचे की तरफी लाएगा पहले इनर्जी जो है एक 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 चक्रा से कुंडलनी शक्ती जो है वो उपर आती है फिर सुपर कॉंशियसनेस जो है पहले शुरू में कॉंशियसनेस ही जाती है धीरे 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 प्रेक्टिस करने के बाद में सुपर कांशिसनेस के करण जो है धीरे धीरे अंदर जाने शुरू हो जाते हैं जैसे जैसे वो अंदर जाने लगती है वो शक्ती एनरजी सुपर कांशिसनेस तो जो है आपको जो है बहुत आनंद आएगा आपके मन में शांती आएगी और इस शान्ती के प्राप्त करने के लिए जो हम सब उपराले कर रहे हैं और जितना आप शान्ती में बैटके, पजमासन में बैटके, सुखासन में, सिध्धासन में अराम से कमफर्टेबली बैट जाएए, आखें बंद कर लीजिए आखों के सामने सारे चक्रा जो है, सातों चक्रा वो एक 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 बार एक एक शब्द से उसके उपर रखिए मतलब सातों चक्रा के उपर और नेवल के उपर भी रखना है तो नेवल के उपर भी जो है, वो रखते हुए चलना है मैंने मंत्रा भी लिख दिया है डिस्क्रिप्शन में आप पहले मंत्रा याद करिए प्रैक्टिस करिए और जो है ये पीछे की तरफी जो है ना स्पाइनल काड उधर जो है उधर से अपने को नीचे से स्टार्ट करना है उपर तक पुर परशाद को जो है जो हमारा क्राउन चक्रा है वहाँ तक लाना है फिर क्राउन चक्रा के उपर मत्वर सिर के बाहर की तरफी एक पिरामेड इमेजन करना है सिर्फ रखना कुछ भी नहीं है और लेकिन उसकी एक नुक्की हमारे जो है सामने की तरफी और दो जो नुकियां वो पीछे की तरफी रहें क्योंकि वो पिरामिड है वो बेस उसका ऐसार है और उपर में एक कोन आएगा ट्रैंगल पिरामिड है कहीं से भी देखेंगे तो वो ट्रैंगल ही दिखेगा इस टाइप का पिरामिड है इमेजन करना है वो और एक एक लाइन जो आद सच जगाद सच है भी सच नाना खोसी भी सच जैसी बोलेंगे तो इमेजन में ही डाउनवर्ड उसको लेके आना है और वो नीचे तक अपने आप फिर जो है आ जाएगी सुपर कॉंशिसनेस नीचे की तरफी हर चक्रा को बेधने लगेगी वो हमारे अंदर की तरफी प्रवेश होने लगेगी लेकिन इसको अराम से करिए प्रेम से करिए शान्ती से करिए और धीरे धीरे इसकी प्रैक्टेस बढ़ाईए आदा गंटा रोज करिए आदा गंटा रोज करने से आपके अंदर में आप चाहे कैसे भी व्यक्ति हो आपने तब किये या नहीं किये हैं लेकिन ये जो है मंत्रा काम करने लगेगा सारा आदा घंटा आपको रोज करना है सुबह के टाइम करिए आदा घंटा शाम के टाइम आदा घंटा आपके जीवन में पूरा जो है बाइलोजी फिजिक्स स्पिचेलिटी सब बैलन्स हो जाएगी मन शांत हो जाएगा मन की शांती के लिए ही इसको चांट करना है लिकनी आपको ले जाएगा कहां तक या आपको सीधा मुक्ती के द्वार तक ले जाएगा और मुकत करा देगा इनसान की आत्मा को मुक्ती ही हमारा में टार्गेट है अबजेक्ट है उसी के लिए परमात्मा हमें भेजा है इस मंत्र को आप करिए प्रोसीजर से मैंने सारे चक्रा के फोटो भी लगा दिये आप ध्यान से देख लीजिए नाधी पे भी जो है अपने को बोलना साथ चक्रा और एक नाधी का भी रहता इंपोर्टेंट पॉइंट है आठ वो हो जाते हैं फिर चार पॉइ हैं टोटल टोटल पॉइंट लगेंगे और टैल ही इसमें वह थर्टीन वह जब मैं एक ऐसा स्पेस देना है कि हमारा जो है एक सेक्रल चक्रा के अबो जो है वह जब शब्द आएगा वर्टिकली अपपर उसके बाद फिर होरिजंटली हो जाएंगे तीनों और जो चलने लगा है काम करने लगा है शुरू में प्रैक्टिस में आपको करना रहता है ज्यादा परिश्रम बाद में जब यूस्टू हो जाता है तो परिश्रम कम करना पड़ता है वो मिठास ज्यादा भरने लगती है इतना कहके मैं इलाक्चर बंद कर रहा हूं आप इसको करे समझें, अच्छे से करें कुछ आपको तकलीफ है तो नीचे में जो डिस्क्रिप्शन में मैंने और बातें सब लिखी हैं फिगर भी बनाए हैं आप उसमझ में आ जाएगा आप करने योग हो जाएगे नमस्कार, मेरा चैनल सबस्क्राइब करिए ताकि और ग्यान भरे बातें आपसे समझा सकूँ, बता सकूँ